Good morning all of you. आज आप लोगों को सेकंड यूनिट में फूड प्रोसेसिंग के बारे में बताया जाएगा, जिसमें आपका पहला है Pasteurization of मिल्क। पहला पाश्चुराइजेशन टॉपिक है। तो पाश्चुराइजेशन को हम किस तरह से <clears throat> जानेंगे? Pasteurization of milk. Pasteurization derives its name from French scientist Louis Pasteur, who during his studies 1860 to 1864 found that the heating of certain liquids, especially wine, at a high temperature improved their keeping quality. Abraham Jacob 1870 of New York was the first to recognize the value of pasteurization in protecting the public health. Soxhlet of Germany 1886 introduced the pasteurization of milk in 1899. Theobald Smith determined 140 degree Fahrenheit or 60 degree Celsius and 15 minute time for killing TB bacteria. कहने का तात्पर्य ये हुआ कि पाश्चुराइजेशन का नाम फ्रांसीसी वैज्ञानिक लुइस पाश्चर से लिया गया है, जिन्होंने अपने अध्ययन के दौरान 1860 से 1864, 1860 से 1864 ने पाया कि उच्च तापमान पर कुछ तरल पदार्थ, विशेषकर वाइन के गर्म होने से उनकी गुणवत्ता में सुधार होता है। सार्वजनिक स्वास्थ्य की रक्षा में पाश्चुरीकरण के मूल्य को पहचानने वाले पहले न्यूयॉर्क के अब्राहम जैकब थे। न्यूयॉर्क के अब्राहम जैकब थे। अब्राहम जैकब 1870 थे। कितने सन में थे? 1870, 1870 थे। जर्मनी के सॉक्सलेट 1886 में दूध के पाश्चुराइजेशन की शुरुआत की। जर्मनी के सॉक्सलेट साइंटिस्ट थे, इन्होंने 1886 में दूध के पाश्चुराइजेशन की शुरुआत की। अठारह सौ नवासी में, अठारह सौ नवासी में थियोबैल्ड स्मिथ, थियोबैल्ड स्मिथ ने टीबी बैक्टीरिया।
टीबी बैक्टीरिया को मारने के लिए 140 डिग्री फ़ारेनहाइट और 15 मिनट का समय निर्धारित किया। मीन्स इस, इन साइंटिस्ट ने टीबी के बैक्टीरिया को मारने के लिए 140 डिग्री फ़ारेनहाइट और 15 मिनट का समय जो है वो निर्धारित किया। अब आते हैं definition, definition of pasteurization. The pasteurization as applied to market milk refers to process of heating every particle of milk to at least 63 degree Celsius or 145 degree Fahrenheit and holding it at this temperature for at least 30 minutes or heating 72 degree Celsius or 161 degree Fahrenheit and holding at it this temperature for at least 15 seconds in an equipment approved by the health authority and followed by immediately cooling to 5 degree Celsius or 41 degree Fahrenheit or below. कहने का तात्पर्य ये हुआ डेफिनेशन में कि वैज्ञानिक परिभाषा के अनुसार पाश्चरीकरण वह प्रक्रिया है जिसमें दूध को कम से कम 72 डिग्री सेल्सियस, कम से कम 72 डिग्री सेल्सियस या 161 degree Fahrenheit, at least 63 degree Celsius 145 degree Fahrenheit पर 30 मिनट के लिए या 161 डिग्री फ़ारेनहाइट पर 15 सेकंड के लिए गर्म किया जाता है और फिर तुरंत ही और फिर तुरंत ही 45 डिग्री फ़ारेनहाइट तक ठंडा कर दिया जाता है। स्वास्थ्य अधिकारियों द्वारा अनुमोदित उपकरण में और उसके बाद तुरंत 5 डिग्री सेल्सियस या उससे नीचे के तापमान पर ठंडा किया जाता है। ये गवर्नमेंट की तरफ से स्वास्थ्य अधिकारियों द्वारा अनुमोदित उपकरण का मानक है। मतलब उतने सेकंड तक गर्म करने के बाद उतने डिग्री फ़ारेनहाइट पर उसके बाद उसको तुरंत 5 डिग्री सेल्सियस तक क्या करते हैं, टेम्परेचर तक उसको ठंडा करते हैं।
डेफिनेशन एक बार फिर से सुन लीजिए। पाश्चरीकरण वह प्रक्रिया है जिसमें दूध को कम से कम तिरसठ डिग्री सेल्सियस या 145 डिग्री फ़ारेनहाइट पर 30 मिनट के लिए या 161 डिग्री फ़ारेनहाइट पर बहत्तर डिग्री सेल्सियस पर 15 सेकंड के लिए गर्म किया जाता है और फिर तुरंत ही 45 डिग्री फ़ारेनहाइट तक ठंडा कर दिया जाता है। स्वास्थ्य अधिकारियों द्वारा अनुमोदित उपकरण में और उसके बाद तुरंत 5 डिग्री सेल्सियस या उसके नीचे के तापमान तक रखा जाता है। दिया इसमें प्रोसेस ऑफ Pasteurization में it involves, it involves following three steps. It involves following three steps means इसमें तीन चरणों का पालन करना शामिल है। इसमें तीन चरणों का पालन करना शामिल है। पहला आपका है हीटिंग, दूसरा है होल्डिंग और तीसरा है कूलिंग। तो पहले हम बात करते हैं हीटिंग की। तो हीटिंग में क्या है? Heating, milk must be heated to a specified temperature 63 degree Celsius और 72 degree Celsius. Steam consumption 1 KG per 6 litre of milk. Next, holding. Milk must be held at the temperature long enough to ensure destruction of pathogens. Next, cooling में milk must be immediately cooled to a low temperature 5 degree Celsius to prevent the growth of bacteria. कहने का तात्पर्य ये हुआ, हीटिंग की हम बात करते हैं, मीन्स गर्म करना, हीटिंग गर्म करना। दूध को एक निर्दिष्ट तापमान पर 63 डिग्री सेल्सियस तक गर्म किया जाना चाहिए, गर्म किया जाना चाहिए। भाप का सेवन 1 किलोग्राम प्रति 6 लीटर दूध होता है।
नेक्स्ट है होल्डिंग। होल्डिंग में कहने का तात्पर्य हुआ कि पकड़ना मीन्स स्थिर रखना या रोके रखना। रोगजनकों के विनाश को सुनिश्चित करने के लिए दूध को लंबे समय तक तापमान पर रखना चाहिए। नेक्स्ट है ठंडा करना, कूलिंग। बैक्टीरिया के विकास को रोकने के लिए दूध को तुरंत कम तापमान मीन्स फाइव डिग्री सेल्सियस तक ठंडा किया जाना चाहिए। फाइव डिग्री सेल्सियस तक ठंडा किया जाना चाहिए। नेक्स्ट आपका है common methods of pasteurization. Common methods of pasteurization, दूध को पाश्चुरीकृत करने के सामान्य तरीके। कहने का तात्पर्य ये हुआ कि इसमें दो तरीके हैं आपके दिया हुआ है दोनों। पहला आपका है L T, L T method और दूसरा है H T S T method. कहने का तात्पर्य हुआ कि low temperature longer time and H T S T high temperature short time. तो इसमें हम पहले low temperature longer time pasteurization की बात करते हैं। लो टेम्परेचर लॉन्गर टाइम, इसमें हम इसको इस तरह से डिफाइन कर सकते हैं। This is also called batch और holding method of pasteurization. In this milk is heated to at least 63 degree Celsius or 145 degree Fahrenheit and held for at least 30 minutes, followed by cooling to 5 degree Celsius means 41 degree Fahrenheit. Or this process is carried out in a double jagged vat filter, filtered with a mechanical agitator and a thermometer, and outlet is provided in the bottom portion of the vat to drain out the pasteurized milk. Heating of milk is done by circulating hot water or steam and cooling by chilled water. तो कहने का तात्पर्य ये हुआ कि low temperature longer time pasteurization, इसे बैच या पाश्चुरीकरण की धारण विधि भी कहा जाता है। इस दूध को कम से कम 145 डिग्री फ़ारेनहाइट और 63 डिग्री सेल्सियस तक गर्म किया जाता है और कम से कम 30 मिनट तक रखा जाता है और इसके बाद 5 डिग्री सेल्सियस तक ठंडा करते हैं। इस प्रक्रिया को एक यांत्रिक आंदोलनकारी और एक थर्मामीटर के साथ फिल्टर्ड किया जाता है और निचले हिस्से में आउटलेट दिया गया है जिसके माध्यम से पाश्चुराइज्ड दूध बाहर निकलता है। गर्म पानी या भाप को प्रसारित करके और ठंडा पानी के द्वारा दूध को गर्म किया जाता है। ये आपका हो गया L T L T method. Next आपका है H T H T S T method, means high temperature short time pasteurization. इसे हम किस तरह से डिफाइन कर सकते हैं? It is the continuous process in which milk flows continuously in H T S T pasteurizer where it is heated to 72 degree Celsius or 161 degree Fahrenheit for 15 seconds and cooled to 5 degree Celsius. कहने का तात्पर्य ये हुआ कि यह एक सतत प्रक्रिया है जिसमें दूध H T S T pasteurizer में लगातार बहता रहता है, जहां इसे 15 सेकंड के लिए 72 डिग्री सेल्सियस तक गर्म किया जाता है और 5 डिग्री सेल्सियस तक ठंडा किया जाता है। H T S T, H T S T pasteurizer consist for four different section, four different section, that is regeneration, heating, holding and cooling section. कहने का तात्पर्य हुआ कि H T S T pasteurizer में जो डिफरेंट टाइप के सेक्शन हैं, जो पार्ट हैं जहाँ पे उनका सेक्शन लगा हुआ है, उसमें पहला सेक्शन आपका है रीजनरेशन और दूसरा है हीटिंग और तीसरा है होल्डिंग एंड चौथा है कूलिंग सेक्शन। रीजनरेशन मीन्स होता है पुनरुत्थान या सुधार करना। तो इसमें each section comprised of stainless steel plates, उसमें जो हर सेक्शन में जो पाइप लगी होती है वो स्टेनलेस स्टील्स की प्लेट्स होती है। अरेंज्ड इन ए सीरीज, वो एक सीरीज में लगी होती हैं, जैसा कि आप नीचे देख सकते हैं। ये जो ये जो लगी हुई है ब्राइन इनलेट आउटलेट, ये जो प्लेट लगी हुई हैं, मैं इसी प्लेट्स की बात कर रहा हूँ। ये जो प्लेट्स लगे हैं इन्हीं प्लेट्स की बात कर रहा हूँ। These plates are criss crossed with knots, ripples और grooves to give a turbulent floor flow of milk. The heating and cooling of milk takes place through these plates. The flow of milk is S T S T pasteurizer is as follows. कहने का तात्पर्य ये हुआ कि इसमें जो आप देख रहे हैं कि जो क्रिस क्रॉस मेथड में लगा हुआ है, जो मैं बात कर रहा हूँ, ये यहाँ पे इसको थोड़ा बड़ा करते हैं तब आप लोग देखेंगे। ये ये जो हमारा लगा हुआ है इसकी हम बात कर रहे हैं। ये कैसे लगा हुआ है, इस तरह से क्रिस क्रॉस मेथड में। इसमें जैसे आपका यहाँ पे आप देखिए कि नीचे मिल्क का कैन दिया हुआ है, मिल्क का कैन रखा हुआ, इधर जो है ब्राइन इनलेट है, इधर ब्राइन आउटलेट है, कोल्ड वाटर है और कोल्ड वाटर ऊपर आउटलेट है। यहाँ से कोल्ड वाटर इनलेट है, ये बाहर की तरफ जाता है। इसमें ये पाइप जो लगी हुई आपको दिख रही हैं, इसमें एक एक सेक्शन का अलग अलग लगा हुआ है। कोल्ड वाटर का सेक्शन यहाँ पे है, ब्राइन आउटलेट यहाँ से है, ब्राइन इनलेट यहाँ से, यहाँ से अंदर है और यहाँ से इसका ये बाहर है, और मिल्क का कैन नीचे दिया हुआ है। अब आ जाइए यहाँ पे मोटर पंप, यहाँ पे आपका मोटर पंप लगा हुआ है और ये आपका सरफेस कूलर है जो कि ठंडा करता है। अब इधर आप देखिए कि पाश्चराइजेशन, पाश्चराइज्ड मिल्क रखा हुआ है, वेट पाश्चराइजेशन जो पाश्चराइजर करने का वेट मतलब पात्र होता है जो रखा हुआ है। और ये थर्मामीटर यहाँ पे आप देखिए लगा हुआ है, रीडिंग थर्मामीटर, मोटर एजिटेटर, यहाँ से आप मोटर को ऑन ऑफ करेंगे और यहाँ से आप देखिए थर्मामीटर लगा हुआ है, जहाँ से आप टेम्परेचर नोट कर सकते हैं कि कितना टेम्परेचर इस समय है उसका। होल्डिंग मेथड ऑफ पाश्चराइजेशन, ये जो मैं आपको बता रहा हूँ जो फिगर बना हुआ है ये होल्डिंग मेथड ऑफ पाश्चराइजेशन का है।
तो इसमें जो है हमने बताया कि क्रिस क्रॉस मेथड में प्लेट्स लगी होती हैं, नट्स राइपेस रस्सी लगी होती है और इसमें जो है दूध बराबर जो है वो बहता रहता है प्लेट्स में और इस माध्यम से वो S T S T pasteurizer काम करता है। इसमें आपका पहला दिया हुआ है जैसे float controlled balance tank through milk pump, जो ये मिल्क का पंप है इसमें जो है आपका कंट्रोल करने के लिए बैलेंस टैंक एक बना हुआ है। और दूसरा इसमें आप देखिए रीजनरेशन सेक्शन, रीजनरेटिंग सेक्शन जो है एक बना होता है। और तीसरा है हीटिंग सेक्शन, गर्म करने का होता है। उसके बाद आता है होल्डिंग सेक्शन, जहाँ पे कुछ समय के लिए दूध जो है रुकता है। ये जो ब्राइन मैंने बताया ये जो बनी हुई है इसमें जो है कहीं एक जगह जो है कुछ समय के लिए दूध रुकता है, होल्डिंग सेक्शन होता है उसे कहते हैं। फ्लो डाइवर्जन वाल्व, एक फ्लो डाइवर्जन वाल्व होता है जहाँ से वो दूध जो है बहता रहता है। रीजनरेशन सेक्शन, कूलिंग सेक्शन जहाँ पे वो ठंडा होता है। Storage packaging of pasteurization milk, जब सारी प्रक्रिया हो जाती है तब उसके बाद क्या होता है, स्टोरेज पैकेजिंग उसकी हो जाती है। फॉर स्टोरेज स्पेस 360 लीटर, मतलब जो स्टोरेज स्पेस उसकी है वो 360 लीटर की है, मिल्क की पाउच की है। Crates in one square metre at five degree temperature, उसमें उसका जो आ, उसका स्पेस है स्टोरेज का वो तीन सौ साठ लीटर मिल्क पाउच का है कैरेट्स के हिसाब से वन स्क्वायर मीटर पाँच डिग्री टेम्परेचर पर। और इधर आपका दिया हुआ है unpasteurised milk if not properly heated, मतलब अगर पूरी तरह से पाश्चराइज्ड मिल्क नहीं है तो यहाँ पे फ्लोट कंट्रोल लिखा हुआ है, फ्लो डाइवर्जन वाल्व, यहाँ से दोनों जगह से हम उसको रोक सकते हैं। इसमें हम देखते हैं flow diversion valve, wet pasteurizer है और कोल्ड वाटर, और कोल्ड वाटर यहाँ पे ब्राइन, मिल्क एंड थर्मामीटर। तो इसका फिगर जो है अगले में हम देखेंगे। आज बस इतना ही, आगे फिर हम नेक्स्ट लेक्चर में इसमें जो और बचा हुआ है उस पर हम चर्चा करेंगे। Thank you.